So hey guys this is another YouTube shorts video of mine where I am talk about the Dhani application. दोस्तों धनी एप्लीकेशन के ऊपर ही हमारा पांचवा वीडियो है, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि धनी का जो आप लोगों को फ्री कैशबैक कार्ड फिजिकल में मिल चुका है उसे आप लोग कैसे एक्टिवेट कर सकते हो। इससे पहले मैंने बाकी चार वीडियोज़ में जो है धनी एप्लीकेशन के ऊपर पूरा एक्सप्लेनेशन दिया है। अगर तो आप लोग वो सारे वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल पे आप लोगों को स्पेसिफिकली जो है धनी के लिए एक अलग से प्लेलिस्ट देखने को मिल जाएगी। अदरवाइज आप लोग उन सारे वीडियोस के लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में चेक कर सकते हो। तो ब्रीफली चलिए मैं यहाँ पे आप लोगों को समझा देता हूँ। जब आप लोग आपका धनी का अकाउंट क्रिएट करोगे तो आपका फ्री कैशबैक कार्ड एक्टिव करना होगा, जिस पर कि आप लोगों को कैशबैक भी मिलता है। और जैसे ही आप लोग उसे एक्टिवेट कर लेते हो तो विद इन फिफ्टीन डेज और वन मंथ वो आप लोगों को जो है फिजिकल में भी आप लोगों के घर पे वाया पोस्ट जो है भेज दिया जाता है, जिससे कि आप लोग एक्टिवेट करके जो है फिजिकल में भी उसका यूज़ ले सकते हो, लाइक पीओएस हो गया या जो है आप लोग स्वैप मशीन में उसका यूज़ ले सकते हो। तो अभी उसे आप लोग एक्टिवेट कैसे कर सकते हो, चलिए वो चीज़ मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो सिंपली आप लोगों को आपका धनी एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। देन यहाँ पे आप लोगों को जो है अपडेटेड वर्जन में यहाँ पे फ्री कैशबैक कार्ड पे क्लिक करना है। अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, यहाँ पे आप लोगों ने जब ये धनी का अकाउंट क्रिएट करा होगा तब यहाँ पे आप लोगों को जो ऑनलाइन कार्ड मिलेगा वो यहाँ पे आप लोगों को जो फिजिकल में कार्ड मिला है उसके बिल्कुल ऑपोजिट हो सकता है, यानी कि कार्ड नंबर, सीवीवी और जो एक्सपायरी डेट वगैरह होती है वो बिल्कुल ऑनलाइन कार्ड के ऑपोजिट हो सकती है जो आप लोगों को फिजिकल में मिला हुआ है उस कार्ड की। तो अभी यहाँ पे आप लोगों को करना क्या होता है, आप लोगों को जो फिजिकल में कार्ड मिला है उसकी डिटेल्स को एक्टिवेट करते टाइम फिलअप करने के बाद में जो है उस वाले कार्ड को अभी आपका प्राइमरी कार्ड बना लेना होता है। इसे आप लोग ऐसे समझिए कि मान लीजिए जब आप लोगों ने अकाउंट क्रिएट करा था उस वक्त धनी वालों के पास में जो भी कार्ड नंबर या कार्ड अवेलेबल था उनने आप लोगों को दे दिया, लेकिन जब फिजिकल में वो कार्ड देने की बारी आई तो उनके पास इस बार जो कार्ड अवेलेबल था वो उन्होंने आपके डिलीवरी एड्रेस पे भेज दिया। और इस बार होगा ये कि जब आप लोग फिजिकल कार्ड का डिटेल्स देते हुए उसे एक्टिवेट कर लेते हो तो ये जो ऑनलाइन में पहले से आप लोगों के पास में कार्ड था वो अभी डीएक्टिवेट हो जाएगा और अभी जो फिजिकल में कार्ड आप लोग एक्टिवेट करने वाले हो वही प्राइमरी हो जाएगा, वही अब से जो है इस वाले अकाउंट के लिए एप्लीकेबल हो पाएगा। उसे ही यूज़ में लेते हुए आप लोग यहाँ पे पड़े बैलेंस को एक्सेस कर सकते हो। ये चीज़ दोस्तों सभी जगह के लिए सेम होती है। फॉर एग्जाम्पल नियो एक्स के लिए जो आप लोगों को डेबिट कार्ड मिलता है वहां पर भी ये चीज़ सेम होती है। तो चलिए सिंपली यहाँ पे हम जो है धनी वाले कार्ड को एक्टिवेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे ऐसे वाले इंटरफेस पे आ जाने के बाद में चाहो तो यहाँ से आप लोग एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो, यहाँ पर ये जो पहले से कार्ड अवेलेबल है उसका। उसके बाद में यहाँ पे नीचे आप लोगों को एक्टिवेट योर फिजिकल कार्ड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे यहाँ पे आप लोगों को दो चीजें दिखाई दी जाएगी कि अगर तो आप लोगों के पास में कार्ड आ चुका है तो आप लोगों को already I have a physical card पे क्लिक करना है। अदरवाइज आप लोग अगर उसे मंगवाना चाहते हो तो ऊपर आप लोग ऑर्डर ए फिजिकल कार्ड पे क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरे पास कार्ड आ चुका है तो मैं already I have a physical card पे क्लिक करता हूँ। अभी जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप लोगों को करना क्या है, शुरू के जो चार डिजिट हैं वो यहाँ पे ऑलरेडी दिए हुए होते हैं जो कि सभी कार्ड्स के सेम होते हैं। उसके बाद के जो बारह डिजिट होते हैं वो यहाँ पे आप लोगों को आपके फिजिकल कार्ड में देखते हुए फिल करने होते हैं। और यहाँ पे मैंने जो है कार्ड नंबर डाल दिए हैं। चलिए अभी जो है आप लोगों को भी सेम चीज़ को करते हुए नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करना है। और यहाँ पे अभी आप लोगों से जो है आपके पिन पूछे जाएंगे जो कि यहाँ पे आप लोगों को एंटर कर देने हैं। दो बार पिन दे देने के बाद में यहाँ पे नीचे आप लोगों को कंटिन्यू पर क्लिक करना है और एक ओटीपी वेरिफिकेशन के बाद में यहाँ पे आप लोगों का जो फिजिकल वाला कार्ड है वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर मैं ओटीपी का वेट कर लेता हूँ। जैसे ही आप लोग यहाँ पे ओटीपी दे देते हो कंटिन्यू पर आप लोग क्लिक करोगे और यहाँ पे आप लोगों को बता दिया जाएगा your card is successfully activate. और यहाँ पे अभी आप लोग चेक कर सकते हो कि जो आप लोगों का पहले कार्ड था वो यहाँ पे अभी जो है हट चुका है और आप लोगों के पास में जो फिजिकल में कार्ड है उसका सारा डिटेल यहाँ पे आ चुका है। प्लस आप लोगों को जो है सीवीवी भी नई दे दी गई है। तो दोस्तों सेम प्रोसीजर को फॉलो करके आप लोग भी अपने कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हो और यहाँ से मिलने वाले जो है टू परसेंट कैशबैक को अभी आप लोग फिजिकल वाले कार्ड को भी कहीं पर जो है यूज़ में लेते हुए यहाँ से वो टू परसेंट का कैशबैक अर्न कर सकते हो। तो फिलहाल की इस video में दोस्तों इतना ही। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये video पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये video पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।